करवाने की बात करूंगा। और जम्मू कश्मीर के अंदर इसी महीने के अंदर जो है तीन दिन की जो प्रोटेस्ट और धरना होगा, सबसे पहले मिनिमम वेजेस एक्ट जो as per rule, as per UT या as per state, as per centre जो प्रोवाइड उनको होना चाहिए, वो तुरंत जो है एक महीने के अंदर अंदर उनको प्रोवाइड होना चाहिए। ये मेरा सबसे बड़ा, बच्चों की पढ़ाई की जो फीस है वो नहीं दे पाते, बीमार जो बेचारे हैं वो अपना इलाज नहीं करवा पा रहे, कम से कम बेचारे जो नौ हजार लेते हैं अठारह हजार या उन्नीस या बीस हजार होगी तो अपने घर का जो पालन पोषण है वो तो अच्छा कर सकें, बच्चों की पढ़ाई तो अच्छी कर सकें।
आगे बच्चे बड़े आंदोलन
छह महीने के अंदर, एक साल के अंदर जो है रेगुलर पॉलिसी जो है वो हमें लेके ही रहनी है और उनकी लड़ाई जो है अब तेजी से पकड़नी है, क्योंकि जम्मू में अगर जो है हम बैठेंगे, लेकिन जम्मू के अलावा दिल्ली में भी हम बैठेंगे कि दिल्ली के अंदर बैठ के सेंटर की सरकार को बोलेंगे कि जब इलेक्शन थी सबसे पहले आपने बोला कि इलेक्शन होने दो, सबसे पहले जम्मू कश्मीर का जो सबसे बड़ा मुद्दा है अस्थायी अस्थायी कर्मचारियों का, डेली वेजरों का, वो हम हल मैं तो बोलता ही बोलता हूं, जितने ऑल डेली जम्मू कश्मीर के वो सब ऐलान करते हैं कि इलेक्शन से पहले पहले अगर हमारा मुद्दा हल नहीं हुआ, इनको खुद पता चलेगा किसने वोट डाला किसने डाला, और खुद पता चल जाएगा कि जो पार्टी हमें आज बोलती है कि हमारा मसला हल करवा सकती है, वो पार्टी को खुद पता चलेगा कि अगर आप इलेक्शन से पहले करवाते हो तो मैंने अपना बोल दिया कि आपको इलेक्शन में किसी घर जाने की जरूरत नहीं होगी, वोट आपके पास खुद ब खुद पेटी में पड़ेंगे।
मैं कहता हूं करेंगे।
अगर नहीं मुद्दा हल हुआ वो वोट आपको टोटली बाइकाट होगा। ये मैं आपको चैनल के माध्यम से बोल।
क्या है आगे, क्या daily wagers को कोई जल्द ही कोई खुशखबरी मिलने वाली है या फिर नहीं, ये सारी जानकारी। नमस्कार, आप देख रहे हैं जेके लाइन न्यूज़ और मैं हूं विकास शर्मा। बात की जाए डेली वेजर, ऑल डिपार्टमेंट के डेली वेजर जो है वो लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं और उसके साथ साथ उनको साथ मिला Sunny Kant Chib का, जो कि कई बार उनके लिए सेंटर में गए, बात की। कि पीछे कुछ दिन पहले आपने देखा कि इन्होंने पैदल मार्च जो था वो भी निकाला, लोगों को साथ साथ में जानकारी देते गए और आगे बढ़ते गए, कारवां दिल्ली तक पहुंचा। लेकिन क्या जो संघर्ष कर रहे हैं उस संघर्ष का परिणाम कहाँ तक पहुंचा, क्या है आगे, क्या daily wagers को कोई जल्द ही कोई खुशखबरी मिलने वाली है या फिर नहीं, ये सारी जानकारी लेंगे। Sunny Kant Chib मेरे साथ हैं। सनी जी, किस तरह देखते हैं, ज- लंबे समय से संघर्ष वो कर रहे हैं और उनका साथ जो है वो <clears throat> आप उनके साथ जुड़े, अब आप उस आंदोलन को कई समय से लेके आगे चल रहे हो, क्या आने वाले दिनों में?
देखिए विकास जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आपके चैनल का कि जो कि आप daily wagers के मुद्दों को लेकर हमेशा हमारे साथ रूबरू होते हैं। देखिए कि डेली वेजर जो है हमारा जम्मू कश्मीर का स्थायी कर्मचारी है या कैजुअल लेबर है, काफी लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के अंदर। अभी जो इसके संघर्ष की जो तेजी है वो अभी शुरू हम जल्दी ही करने वाले हैं, क्योंकि daily wagers की मांग जो है अब हम और जो है लंबे समय तक वेट नहीं कर सकते या उनको बर्दाश्त नहीं कर सकते। और डिपार्टमेंटों के अंदर काफी जो इस टाइम काम काज है हमारे अस्थायी कर्मचारी या कैजुअल लेबर कर रहे हैं। अस्सी परसेंट काम जम्मू कश्मीर के अंदर सिर्फ डेली वेजर ही करता है। और रही बात उनको खामियाजा देने की, सिर्फ और सिर्फ यही बोला जाता है कि आपको परमानेंट किया जाएगा, आपके वेजेस बढ़ाए जाएंगे। और वेजेस कैसे बढ़ाए जाते हैं कि इनके सत्तर रुपए थे स्टार्टिंग में, सत्तर रुपए के बाद एक सौ कुछ बढ़ाया, फिर उसके बाद दो सौ कुछ बढ़ाया, फिर तीन सौ बढ़ाया, फिर तीन सौ ग्यारह किया।
अब जो कि एक खबर आ रही है कि शायद वेजेस इनके जो हैं और बढ़ाए जाएंगे, जैसे ग्यारह रुपए बढ़ाए, क्या उसी तरीके की भीख आप इनको देना चाहते हो? ग्यारह रुपए तो एक भिखारी भी लब लेता है तो वो भी नहीं एक्सेप्ट करता, लेकिन ये तो वो लोग हैं जो चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं, जो पूरे संडे भी यहाँ पे जो है छुट्टी के दिन भी जो काम करते हैं बेचारे, उनको आप ग्यारह रुपए बढ़ाएंगे। और अगर आपने ग्यारह रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, पचास और भी बढ़ा दिए तो कौन सा एहसान कर पाओगे आप? मुझे बुलाओ, कौन सा एहसान किया आपने उनको लिए? और रही बात हमारी मिनिमम वेजेस एक्ट की, मिनिमम वेजेस एक्ट लागू होना चाहिए as per rule, as per order, जो हर स्टेट में, हर यूटी में होता है। और यूटी के अंदर जो अठारह सौ, अठारह हजार छह सौ कुछ रुपया स्टार्टिंग से छब्बीस हजार तक जो मिनिमम वेजेस एक्ट है वो लागू होना चाहिए हर एक अस्थायी कर्मचारी के लिए। और रही बात दूसरी, उनके एस आर ओ सिक्सटी फोर जो रेगुलर पॉलिसी को लेके उसके संघर्ष, उनकी लड़ाई के लिए और मिनिमम वेजेस एक्ट को लागू करवाने के जल्द से जल्द जो है, मैं Sunny Kant Chib, मेरा राष्ट्रीय हिंद संघ और मेरी human right council of India J and K UT की टीम पूरी जो है आने वाले दिनों में धरने और प्रदर्शन में तीन दिन के लिए बैठेगी। और जिसका साथ हो, जो साथ दे सके हमारे उन गरीब और मजलूम daily wagers के लिए, वो हमारा साथ उस जो है संघर्ष के अंदर या उस प्रोटेस्ट के या धरने के अंदर हमारा साथ दें और हमारे daily wagers की आवाज या उनकी डिमांड या उनकी मांगे पूरी करवाने के लिए हमारे साथ बढ़ चढ़ कर आए। और प्रशासन के आगे हमारी यही मांग रहेगी।
कब से ये आंदो-, जो आंदोलन है आपका वो शुरू हो रहा है?
ये इसी महीने, इसी महीने शुरू होगा और शुरू करने से एक दिन या दो दिन पहले मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, जिसके चलते वो एरिया, वो लोकेशन, वो सब कुछ अपना वहां पे मेंशन होगी। और तीन दिन की मेरी जो है वो प्रोटेस्ट आंदोलन होगा और वहां पे बैठूंगा। और जितना संगठन, जितने संघ है, जितने लोग हैं, अगर daily wagers के लिए आप आवाज उठाना चाहते हो, ना ही मीडिया पे, ऑन ग्राउंड उन लोगों के साथ, तो साथ हो के मेरे साथ वहां पे साथ दें। नहीं तो मीडिया पे बार-बार बोलने की आपको कोई वो जरूरत नहीं है कि सिर्फ मीडिया पे बोलेंगे तो ऑन ग्राउंड ना तो उनके पास जाएंगे, ना ही अपना प्रोटेस्ट में बैठेंगे, ना ही संघर्ष में उनके साथ लड़ेंगे।
सनी जी, अगर बात की जाए तो भाजपा ने भी एक डेली वेजर की एक लिए एक कमेटी गठित की थी, वो कमेटी अपनी ज-, जो रिपोर्ट है वो भी सौंप चुकी है, तो हो सकता है उसका भी कोई, अ, असर जो है वो
मुझे बताइए, कमेटियां गठित करने वाले इन्हीं के ही वो मिनिस्टर हैं जो पहले भी पीएचई में, इरिगेशन में रह चुके हैं, तो उन्होंने कौन सी अभी तक जो है डिमांड कर दी पूरी? जब कमेटियां गठित करके सब कुछ डॉक्यूमेंट जो हैं अगर सबमिट किए तो क्यों चीफ सेक्रेटरी साहब ऐसी बात करते हैं कि यहाँ पे कुछ बैकडोर एंट्री भी लगी है? हाँ, होगी परमानेंट भी बैकडोर एंट्री है, निकालिए, अच्छी बात है कि जो डिजर्व करता है उसको नहीं लगाना है, लेकिन इनकी जो बैकडोर एंट्रियों से जो है जम्मू कश्मीर के अंदर हालत खराब हुई है। बड़ा अच्छा भी इनिशिएटिव जो है चीफ सेक्रेटरी ने लिया है कि उन बैकडोर एंट्रीज जो परमानेंट लगी हैं, लेकिन जो डेली वेजर्स हैं दो हज़ार पंद्रह तक जितने भी एनआईसी के या ऑनलाइन या बायोमेट्रिक वाले हमारे ऑल कैजुअल लेबर हैं, उनके साथ छेड़खानी नहीं होनी चाहिए। और छेड़खानी के छोड़ो, हम लोग इनकी डिमांड करते हैं इनको परमानेंट करवाने की। और हर एक डिपार्टमेंट जम्मू से लेकर कश्मीर तक जितना भी ऑल daily wagers है उसकी लड़ाई, उसका संघर्ष के लिए मैं दिल्ली भी जाऊंगा और दिल्ली सेंट्रल मंत्री से मीटिंग करके जल्द से जल्द मिनिमम वेजेस एक्ट जो है वो लागू करवाने की बात करूंगा। और जम्मू कश्मीर के अंदर इसी महीने के अंदर जो है तीन दिन की जो प्रोटेस्ट और धरना होगा, सबसे पहले मिनिमम वेजेस एक्ट जो as per rule, as per UT या as per state, as per centre जो प्रोवाइड उनको होना चाहिए, वो तुरंत जो है एक महीने के अंदर अंदर उनको प्रोवाइड होना चाहिए। ये मेरा सबसे बड़ा एक आंदोलन का आवाज।
डेली वेजर की जो डिमांड है वो है रेगुलाइजेशन।
बिल्कुल रेगुलराइजेशन तो हमारा मेन मुद्दा है, लेकिन कम से कम उस मुद्दे को लड़ने के लिए, उस मुद्दे से संघर्ष करने के लिए हम सालों सालों वेट नहीं करना है। सबसे पहले उनके पास इतने सक्षम होने चाहिए कि अपने घरों से किराया खर्च के प्रदर्शन पे बैठे हैं, डिपार्टमेंटों में जाते हैं, आगे पीछे अपने बच्चों की पढ़ाई की जो फीस है वो नहीं दे पाते, बीमार जो बेचारे हैं वो अपना इलाज नहीं करवा पा रहे। कम से कम बेचारे जो नौ हजार लेते हैं, अठारह हजार या उन्नीस या बीस हजार होगी तो अपने घर का जो पालन पोषण है वो तो अच्छा कर सके, बच्चों की पढ़ाई तो अच्छी कर सके। छह महीने के अंदर, एक साल के अंदर जो है रेगुलर पॉलिसी जो है वो हमें लेके ही रहनी है और उनकी लड़ाई जो है अब तेजी से पकड़नी है, क्योंकि जम्मू में अगर जो है हम बैठेंगे, लेकिन जम्मू के अलावा दिल्ली में भी हम बैठेंगे कि दिल्ली के अंदर बैठ के सेंटर की सरकार को बोलेंगे कि जब इलेक्शन थी सबसे पहले आपने बोला कि इलेक्शन होने दो, सबसे पहले जम्मू कश्मीर का जो सबसे बड़ा मुद्दा है अस्थायी अस्थायी कर्मचारियों का, डेली वेजरों का, वो हम हल करेंगे। मैं सेंटर की सरकार के पास जाके बैठ के पूछूंगा कहाँ है वो मुद्दा, क्यों नहीं आज वो हल किया जाता। आज नेक्स्ट इलेक्शन आने के कगार पे है, अगर आपने वो जीतनी है यहाँ पे, तो अगर आपको वोट चाहते हैं कि भर भर के आपको मिले, तो उनके जो आश्वासन टूटे हुए हैं वो आपको जोड़ने पड़ेंगे। उनके जो घर हैं, जो आज उनके बच्चे मायूस हैं, उनकी मायूसियों के अंदर खुशी लानी पड़ेगी। वो हमारे जो अस्थायी कर्मचारी daily wagers बैठे हैं, उनकी डिमांड्स पूरी करनी पड़ेगी। आपको फिर वोट मांगने की जरूरत नहीं, वोट आपके पास खुद ब खुद आएंगे। लेकिन सरकार जब तक हमारा मुद्दा हल नहीं करेगी, हम इलेक्शंस को जो आने वाली जो हमारी वोटिंग होगी उसमें हम कभी हिस्सा नहीं लेंगे, ना लेने देंगे किसी को, क्योंकि हमारी मजबूरी है सबसे पहले कि जो हमारे कितने अस्सी परसेंट या सत्तर परसेंट डेली वेजर हैं वो आज रोडों पे, सड़कों पे प्रदर्शन कर रहे हैं और धरने पे बैठे हैं, उनका मुद्दा हल नहीं हो रहा।
मतलब आप सरकार आप सरकार को ये चेतावनी दे रहे हैं, अगर डेली वेजर का मुद्दा नहीं हल हुआ तो आप वोटिंग में ना तो हिस्सा लेंगे ना किसी को लेने देंगे।
बिल्कुल, मैं कहता हूं, मैं तो बोलता ही बोलता हूं, जितने ऑल डेली जम्मू कश्मीर के वो सब ऐलान करते हैं कि इलेक्शन से पहले पहले अगर हमारा मुद्दा हल नहीं हुआ, इनको खुद पता चलेगा किसने वोट डाला किसने डाला, और खुद पता चल जाएगा कि जो पार्टी हमें आज बोलती है कि हमारा मसला हल करवा सकती है, वो पार्टी को खुद पता चलेगा कि अगर आप इलेक्शन से पहले करवाते हो तो मैंने अपना बोल दिया कि आपको इलेक्शन में किसी घर जाने की जरूरत नहीं होगी, वोट आपके पास खुद ब खुद पेटी में पड़ेंगे। अगर नहीं मुद्दा हल हुआ, वो वोट आपको टोटली बाइकाट होगा, ये मैं आपको चैनल के माध्यम से बोलता हूं।
चलिए, ये थे Sunny Kant Chib जो कि हर समय डेली वेजर की आवाज़ जो है उठाते हैं, लेकिन अब इन्होंने कहा है कि आने वाले कुछ ही दिनों में एक बड़ा आंदोलन जो है वो शुरू होगा और ये तब तक चलेगा जब तक जो है इनकी पॉलिसी नहीं बनती। और बहुत जल्द अगर इन्होंने डेली वेजर को पक्का नहीं किया, ऑल डेली वेजर को पक्का नहीं किया, तो वोटिंग जो है वोटिंग ना तो होने देंगे और ना ही इनको अब खुद वो हिस्सा लेंगे। और कई बार जो डेली वेजर है वो भी कहते हैं कि अगर इलेक्शन से पहले उनका मुद्दा हल नहीं हुआ तो खमियाजा जो है वो जरूर भुगतना पड़ेगा। फिलहाल आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में अपनी महत्वपूर्ण राय जरूर रखिए। फिलहाल के लिए इतना ही, और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बने रहें और देखते रहें जेके लाइन न्यूज़। मुझे यानी कि विकास शर्मा और कैमरा पर्सन आदित्य को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय जम्मू कश्मीर।